Hello aspirants, welcome to the video session. इस वीडियो सेशन के अंदर हम उन सोर्सेज या फिर उन बुक्स के बारे में बात करने वाले हैं जिन किताबों को आप anthropology प्रिपरेशन के लिए नहीं पढ़ सकते। ये सुनने में बहुत ज़्यादा आपको अजीब लगेगा कि I am very sure कि you will be going through the book list of different toppers, आपने उनके चैनल्स को, आपने उनके लेक्चर्स को विजिट किया होगा एंड आपने एक बुक लिस्ट बना ली होगी कि हाँ, इस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए इन किताबों में से या फिर इन टॉपर नोट्स में से मैं रीड करने वाला हूँ। हो सकता है कुछ आपकी ट्रेंड हो, कुछ आपकी धारणाएँ हों, कुछ आपकी आइडियोलॉजीज हों जो कि इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर टूटे, ठीक है, और वही मेरा जो है वो एम रहेगा। तो जो पहली चीज़ है जो मैं च-, नहीं चाहता कि आप एज अ बिगनर उठाएँ, that is, आप एज अ बिगनर, बिगनर की बात कर रहा हूं, these are the topper notes. मैं किसी भी एक पर्टिकुलर टॉपर को यहां पे नहीं लिख रहा हूं, ठीक है। कोई भी टॉपर नोट्स हैं जो मार्केट के अंदर बिक रहे, बिक रहे हैं, उनको आपको नहीं उठाना है अगर आप बिगनर हैं तो। अगर वेटरन एस्पिरेंट हैं, ऑलरेडी बेसिक्स कर चुके हैं, सब कुछ आपका सॉर्टेड आउट है, तो आप इन नोट्स को उठा, उठा सकते हो, ठीक है। अगर you are just a beginner, do not pick them up. जो दूसरी चीज है that is Vivek Bhasme's book. Book बहुत अच्छा है, there is no particular thing against the book, but बात वही है that as a beginner you should not pick it. And then you have the Akshat Jain sir's book, ठीक है। तो anthropology सिंप्लीफाइड है, anthropology डीमिस्टिफाइड है। If you are a beginner do not pick them up, ठीक है। इसका एक कारण है। दिक्कत क्या आती है कि जब आप anthropology as an optional study करना शुरू कर देते हो, आप विवेक भास्मे उठाते हो, अक्षत जैन उठाते हो और आप उसको पढ़ते हो from the perspective of completing this whole syllabus. फिर उसी के साथ आप टॉपर नोट्स को पढ़ना शुरू कर देते हो। You start making own notes by collaborating all these three sources. फिर उसके बाद इवेंचुअली आप इसको क्रैम करना शुरू कर देते हो, रट्टा मारना शुरू कर देते हो। Then उसके बाद आप टेस्ट देते हो, टेस्ट में मार्क्स कम आते हैं। फिर उसके बाद again you go to your shops, दोबारा फिर से आप टॉपर नोट्स, क्योंकि छः साल, छः महीने बाद, एक साल बाद जो है नए टॉपर नोट्स आ जाते हैं, किसी और टॉपर के नोट्स आप पकड़ते हो, फिर दोबारा से आप वैल्यू ऐड करते हो, फिर उसको दोबारा से आप क्रैम करते हो, फिर टेस्ट देते हो, टेस्ट में फिर से नंबर कम आते हैं, and this series it goes on. ये कभी ना खत्म होने वाली चीजें हैं। दिक्कत ये आती है कि आपके बेसिक कंसेप्ट्स ना ही टॉपर नोट से अच्छे से कवर होते हैं, ना ही विवेक भास्मे से कवर होते हैं, ना ही अक्षत जैन से कवर होते हैं। ये कवर होते हैं from your basic books. So if you are the beginner, आप anthropology को पढ़ रहे हो, पढ़ना चाहते हो, go for the basic books. Now what are the basic books?
ऑलरेडी मैंने अपने चैनल के ऊपर एक लिस्ट बना रखी है कि कौन-कौन से बेसिक किताबें हैं, कौन-कौन से बेसिक नोट्स हैं जो कि आपको रीड करने चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरीज के लिए देयर इज माखन झा या फिर गया एंड पांडे, ठीक है, माखन झा रीड कर सकते हैं, गया एंड पांडे रीड कर सकते हैं। For cultural anthropology you can read Amber and Amber, ठीक है। For your archaeology you can read, uh, Indian archaeology you can read D K Bhattacharya. For Indian anthropology you can read Singh and Sahay, ठीक है। For, uh, tribal anthropology you can read Nadeem Hasnain, Nadeem Hasnain sir की किताब को आप पढ़ सकते हैं। So these are the basic books, ठीक है। एन के वेद की किताब आती है, अच्छी किताब है, उसको आप पढ़ सकते हो। So these are the basic books जिसके अंदर जो आपके पास ऑथर्स हैं उन्होंने चीज को समझा रखा है। उसी के साथ ब्रेन ट्री के नोट्स आते हैं, if you want to follow them आप उसको भी पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, there is nothing against it, ठीक है। और इसी के साथ साथ, इसी के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट चीज है ईपीजी पाठशाला, ईपीजी पाठशाला के नोट्स हैं, ये आपको O2IASAcademy के ऐप के ऊपर भी जो इंपॉर्टेंट नोट्स हैं वो मिल जाएंगे, ठीक है। अगर, आ, कुछ दिक्कत आती है वहाँ पे तो इस नंबर के ऊपर संपर्क कर लीजिए, यहाँ से जो नोट्स हैं वो आपको मुहैया करवा दी जाएंगी। सो ईपीजी पाठशाला it is again the must. <clears throat> तो एज अ बिगिनर जब आपके अंदर एंथुजियाज्म है, आपके पास टाइम है, सो रीड दीज थिंग्स, इनको आप पढ़िए। And then in the second stage go for these things, topper notes फिर पढ़िए, विवेक भास्मे पढ़िए, अक्षत जैन पढ़िए, तब आपको इनका पर्सपेक्टिव नजर आएगा। लेट से बेटा, let say I am making a note, मैं अपने नोट्स बना रहा हूं एज एन एस्पिरेंट, तो भैया मैं अपने नोट्स के अंदर वो चीजें लिखूंगा जो कि मुझे याद नहीं रहती। अगर मैं कुछ एंथ्रोपोलॉजिकल व्यूज लिखना चाहता हूं तो I will read, I will write it for myself, क्योंकि मैंने वो बड़ा ग्रंथ पढ़ रखा है, उसमें से कुछ चीजें थी जो कि मुझे ठीक ठाक लगी, इंपॉर्टेंट लगी, जो कि याद नहीं हो रही थी डायरेक्टली, तो मैंने उसमें से उन चीजों को निकाला है ताकि मैं टाइमली उसको क्रैम कर सकूं। Similar is for Vivek Bhasme, it is very good for structuring your answer. अगर आप अपने आंसर को अच्छे तरह से स्ट्रक्चर करना सीखना चाहते हो, it is very good, nothing against the book. Similarly for Akshat Jain, answer को अच्छे से लिखना चाहते हो, you want to express yourself, the the book has very good expressions.
बट अगेन फर्स्ट स्टेप के ऊपर रीड करना, तो बच्चे सिर्फ और सिर्फ क्रैमिंग की तरफ पहुंच जाते हैं। जो पूरा का पूरा मकसद है यूपीएससी का ऑप्शनल रखने का, वो चला जाता है। आप वैल्यू ऐड करते हो, सब कुछ जान लेते हो। यूपीएससी एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछता है, जैसे फॉर एग्जांपल इस साल हुआ, इस साल बच्चों ने विवेक भासमे पढ़ी, अक्षत जैन पढ़ी, टॉपर के नोट्स पढ़े, इस टॉपर के पढ़ लिए, उस टॉपर के पढ़ लिए, उस उसके वो टॉपर था उसका भी पढ़ लिया नोट, ठीक है, खूब सारी चीजें रट ली। यूपीएससी ने एक बहुत ही सिंपल सा बेसिक सा क्वेश्चन पूछा कि पेलियोलिथिक का इंडिया में एनवायरमेंटल स्टेटस कैसा था वो बताइए, ठीक है, that what was the environmental scenario in the Indian palaeolithic. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। बच्चे रिस मुंडल वर्म उसमें फंस गए, वर्ल्ड आर्कियोलॉजी मतलब वर्ल्ड एनवायरमेंटल सिनेरियोज क्या हो रहे थे उसमें फंस गए। जो इंडिया का आपको लिखना था वो लिख ही नहीं पाए। It was very simple question. कोई भी आप अगर बेसिक बुक पढ़ी होती, अगर आपने डी के भट्टाचार्य का पहला चैप्टर ही पढ़ लिया होता, आप उस क्वेश्चन को इतने अच्छे से लिख सकते थे कि मैं बता नहीं सकता। Similar is <clears throat> similar is for the interpretive approach of Clifford Geertz, ठीक है। क्लिफर्ड गीट्स की इंटरप्रेटिव अप्रोच आई कि रिलीजियस रिलीजन की क्या एक इंटरप्रेटिव अप्रोच है क्लिफर्ड गीट्स की, ठीक है, किस तरह से रिलीजन को इंटरप्रेट किया है। बच्चों ने एम्बर एंड एम्बर अगर अच्छे से पढ़ी होती तो they will be eventually able to write it. यही कारण है कि मैं इन बेसिक बुक्स का या फिर जो आपके पास ईपीजी पाठशाला के जो नोट्स हैं इसकी समरीज बना रहा हूं, अपने चैप्टर अपने चैनल के ऊपर डाल रहा हूं कि जो बच्चे anthropology सोच लेने की सोच रहे हैं या फिर इस पाथ के ऊपर चल रहे हैं तो इस समरीज को वो देख सके कम से कम, ठीक है। So the purpose of this video, it is not to criticize any book. Every book under the sun जो आपको ज्ञान दे रही है वो बहुत अच्छी है, but the thing is when to use and how to use, ठीक है। पहले आप बेसिक बुक्स कीजिए, ईपीजी पाठशाला के नोट्स पढ़िए, आपको कंसेप्ट समझ में आएंगे, बिल्डिंग होगी कंसेप्ट्स की। Then उसके बाद इन चीजों के ऊपर जाइए, टॉपर नोट्स पढ़िए, जो ज्ञान उन्होंने इकट्ठित इकट्ठा किया है, then you will be able to connect with that. फिर उसके बाद विवेक भासमे पढ़िए, अक्षत जैन पढ़िए। हाँ, ये जरूर है समय लग जाएगा, बट इवेंचुअली यूपीएससी जो सवाल पूछेगी पूछेगी उसको आप डिसाइफर कर पाओगे, उन चीज़ों का आप लिख पाओगे, ठीक है। So my advice to you is go step by step, तब आप जो है इस एग्जामिनेशन को एस कर पाओगे। Thank you very much.